जो आज हम लोग जो सीखेंगे वो है future dance, future में हम शुरुबात करें किसे simple future dance, जिसका नाम होता है future in definite, चले स्टार्ट करते हैं, देखें आप, future in definite dance, इसका पहला नियम यह है कि अंद में, गा है, गी है, गे है, किस टाइप के sentence आते हैं, गा है, गी है, गे है, जैसे वहाँ गा गाना गाएगा, वहाँ गाना, तो मतला कुछ भी गागी गे वहाँ खाना खाएगा, ठीके, इस type के गागी गे, इस type के अगर sentence means future, भविश्य में होगा, भोका, अभी हुआ निये, होने बाला, तो उसके लिए हम future in definite dance का use करते हैं, यानि आंद में गागी गे आता है, ओके, गागी गे आता है, गागी गे, ओके, लास्क में आगे, वहाँ खाना खाएगा, वहाँ गाना खाएगा, वहाँ स्कूल जाएगा, इस type के अगर sentence आए, तो वह future in definite dance करते हैं, ओके, पहली चीज़ तो यह होगे, दूसरा आपको यह याद रखना है, कि इसमें share, या फिर दि अगर किसी चीज़ में गंति की जाती है, तो यह concept अगर आपका clear हो गया, तो आपको इस tense में कोई problem नहीं है, तो मैं आपको बताती हूँ, आपको जो share का use करना है, share का use होगा, I or me, I or me के साथ हम use करते हैं, share का, okay, ठीक है, और बाकी जितने भी है, बाकी क्या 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 गच आपको इस चीज़ है, I or me के साथ हम share का use करते है, और he, she, it, you, B तो यहाँ पर आगया, दे, किसी का नाम आगया, चिल्द्रनस आगया, बाकी मतलब जो भी चीज़ होगा, बस I or me को छोड़के, I means me, we means hum, इन दोनों चीज़ों को छोड़के, बाकी जितने भी चीज़े तो आहिए, आप उसमें किसका use करें के will fun, ok, share का use, I or me के साथ होता है, बाकी सभी के साथ, जितनी भी चीज़े हो, सरफ यही नहीं जो मैंने लिखी है, बाकी जितनी भी चीज़े हो, उनके साथ भी हम किसका use करते है, will का use करते है, बट, लेकिन अभी भी वी चीज खतम नह हुई है ओके आपको यह पता होना चाहिए विल और शेल जो पूते हैं वो एक मॉडल वर्व है कौनसी वर्व है मॉडल वर्व इसलिए यह चीज़े हम वैसे नॉर्मली तो यूज करेंगे बड़ अगर सेंटेंस इस टाइप का हो कैसा की जिसमें पहली चीज है पहला दठ ग्रण संकल्प करो तो दूसरी चीज अगर मैं किसी से प्रॉमिस कर रहा है कि ऐसा काम कर ना है तो प्रॉमिस अगर हो रहा है तो वहाँ पर ठीक है और तीसरी चीज आपको याद रख़ी है कि अगर अगर किसी को धंकी ले रहे, धंका रहे, कि तुम ऐसा करूँ और ना मैं ऐसा कर दूँगी, ठीके, इस टैक के जो sentence आते है ना, उसमें ये rule उल्टा हो जाते है, ओके, I, V के साथ आप बिलका यूज़ कर दोगे, और बाकी सभी के साथ आप किसका यूज़ करोगे, शेल का, ठीके, तो आपको ये याद रखना है, वैसे नॉर्मल सेंटेंस करेंगे, तो आपको किसका यूज़ करना है, I, V के साथ मैं शेल का, और ही, शी, इट, एक, मतलब बाकी सभी के साथ आप किसका यूज़ करेंगे, बिलका, बट अपोज़िट का हो जाएगा, जब सेंटेंस आए, क किसी को धमकी दे रहें, ऐसा कर, वरना मैं ऐसा कर दूँगा तुमारा, ठीके, किसी को धमकी दी जा रहें, इस ट्रैक के, अगर सेंटेंस, अगर किसी में आते हैं, तो आपको क्या करना है, वूज़ को अपोज़िट कर दे कर, आप फिस शेल का यूज़ नहीं करेंगे, आ यह चीज़ आपको समझ में आभी, अपोज़िट कर देंगे, कब करेंगे अपोज़िट, जब सेंटेंस इस टाइप का, इस टाइप के सेंटेंस के लिए, आप आए भी के साथ, किसका यूज़ करेंगे, आप क्या यूज़ करेंगे, आप पहले तो शेल का कर रहे थे, ठीक है तो यह चीज आपको clear होगे यह जब होगे ताप चले इस चीज को एक बार example के तूँ देख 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 मैं इस चीज के लिए एक example आपको लेट हूँ आई-kill अब मैंने यहाँ पर लिखा है आई अब आई देखके आप यह सुख सकते हो कि आई और वी के साथ तो हमें share लगाना है तो आप यहाँ क्या लगा दोगे share यहाँ पर आपको option दिये गए है share या फिर will ओके तो यहाँ पर आपको share लगा रहा है कि will तो आप I और वी देखके कि इसने तो हमें I और भी बताया था तो हम तो share लगा है यह ID के साथ share लगता है लेकिन आप sentence को समझ यहाँ पर क्या दोला जा रहा है sentence में I dash kill you मैं तुमें मार दूँगा या मार दूँगी तो यहाँ पर जो होगा यहाँ किसी को धंकी दी जा रहे है और धंकी दी जा रहे है यानि sentence opposite हो जाएगा यहाँ पर आप shell का यूज़ ने करेंगे आप इसका यूज़ करेंगे will का तो I will kill you तो इस तरह से आपको यह चीज़े ध्यान रखने है कि इस type के अगर चीज़े हो तो उसमें shell का विल हो जाता है विल जहाँ यूज़ होता है वहाँ बैस shell यूज़ हो जाता है चले यह चीज़े आपको समझ में आगई हो गी चले अब तीसरा नियम देखते हैं तो यह चीज़ हो गए अपनी यह मैं चीज़ की अगर आपके यह चीज़ समझ ली तो आप तो अपना टेंस अच्छे से कर देगे कोए problem नहीं आएगा तो यह होगा आपना shell विल ठीके है है कि मैंने बता दिया आपको अब यह है simple indefinite tense तो simple indefinite tense होता है तो वर्बिकी हमेशा कौन से यूज़ होगी first form का ही यूज़ होगा और फिर object लग जाएगा ठीके अब इसका जो अब आते हैं formula बर तो formula होता है subject प्लस बेशे लगेगा बिल या शेल फिर लगेगी वर्बिकी first form और फिर लगेगा object यह rules आपको याद रखना है और आप आसानी से इस सोच को कर देंगे okay जैसे वह स्कूल जाएगा okay यहाँ पर लिखा हुआ है वह स्कूल जाएगा तो वह लड़का ही या लड़की है क्या है लड़का ठीके तो और बागी यह आ रहा है आखरी में तो आप यहाँ पर यह लिखेंगे है ना अब दिल या शेल के समाद क्या यह लिखेंगे तो आप क्या करेंगे ही के साथ क्या लगाएंगे विल फिर हम बर्द की फस्ट फॉर्म पर आएंगे जाने का फस्ट फॉर्म क्या होता है दो और कहां जा रहा है स्कूल तो यहां पर आगे इसके okay दूसरा है अब आपको अगर कोशन यही आजा है वह स्कू पूल नहीं जारेगा ठीके तो यहां पर आगया नहीं तो नहीं आगया तो सहाय क्रिया के साथ आप क्या लगा देंगे नॉट लगा देंगे okay तो यहां पर आपका इस विल नॉट गो तू इस पूल okay तो यह चीज़ हो गई आपकी अब sentence इस test का भी आ जाते हैं यह दोनों होगे अब एक कोशन बारे देखने आपके क्या वाद पर इस्पूल जाएगा क्या वाद इस्पूल जाएगा अब यहां पर पूशन पूछा जा रहा है खिंगे तो यहां पूशन पूचा जारा है तो आप जज़िल का यूज़ करने वाले बोई साहती लिए जो प्योटी वह कहां जाएगी शुदू में, वही सेंटेंस लिया है मैंने, ही का ही उजगा, तो ही कहां आ जाएगा, वही के साथ किसका ही उजगा है, बिल का, तो बिल कहां आ जाएगा, शुदू, बिल, ही, गो, तो इस्कूल, और यहां आप कोश्चन मार्क लगाएंगे, ठीक हैं, अब क्यों, कहां पर आया है बीच, अगर क्या, क्यों, कैसे, अगर शुदू में है, तो तो हम सहाय करिया शुरू में ले आते हैं, लेकिन अगर क्यों बीच में आया है, या क्या बीच में आया हुआ है, तो इसको क्या बोलते हैं, क्यों को इंगलिश में क्या बोलते हैं, तो वाई, तो आपको सबसे पहले क्या रवाना पड़ेगा वाई, अब वह लड़ता है, ही, के साथ जो सहायख्रिया होती है, वो कहां पर आएगे शुरू में, लेकिए भाई के बाद, सहायख्रिया अगर प्रेश्न आच बाद के हैं, तो सहायख्रिया तो शुरू में आनी लेकिन अगर अगर शेंटेंस बीच में प्रेशन कोचा जा रहा है तो तो इले वो चीज क्यों को हम क्या बहुत है भो लिग दो फिर हम सायग है क्या है वाइविल की गोड़ो इस्पूल और फिर हमें क्या लिख दिया कोश्चन माई इस टाइब से एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगी कि मैंने आपको बताया है जैसे आपर इग्जाम्बल है आई आई शेल गोड़ो इस्पूल वे शेल गोड़ो इस्पूल मैंने आपको बताया अगर धंकी मतलब यहां पर क्या है यहां कोई धंकी नहीं है दे जारी है कोई धंकी नहीं दी जारी है तो यहां पर मैंने शेल का है कोई द्रण संकल्ब नहीं है कि मुझे स्कूल जा गहीं है अगर जरूरी हुआ तो कि मेरा द्रण निष्चा ही है कि मैं इस्कूल जाओंगी और कोई option ही नहीं है जब अपना ह्रण संकल्प होता है किसी चीज का तब हम इधर विल भी यूज कर सकते हैं तो बिल का यूज यहां पर किया जा सकता है वो गलत नहीं है लेकिन तब ही किया जाएगा जब उस चीज के लिए द्रण संकल्प हो कि हां इसके अलावा कोई चीज होनी ही नहीं है मुझे किसी को गिफ्ट देना है तो गिफ्ट देना ही है यह नहीं है कि उसमें मैं को बहुत ऑप्शन रखू कि नहीं देना दे भी सकती उने भी दे सकती ऐसा नहीं रहेगा अगर आप किसी चीज का द्रण संकर्प कर लेते हो तो आप उसके लिए आई और दी के साथ में शेल्फ की जगे बिलका प्रयोग करो दे ठीके यह चीज आप ध्यान रखेंगे चलिए अपना यह टेन्स फिनिश होता है अब आप इसके एक्जाम्पल कुछ प्राक्टिस कीजिएगा ओके अधी क्लास में मैं अप्रेता इस सम्चाओ की देंदेगा